नमस्कार, इस वीडियो में आज विषय जीव विज्ञान का चैप्टर स्वास्थ्य एवं पोषण अर्थात health and nutrition से बनने वाले प्रमुख आदर्श एवं आसान वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। यह सभी प्रश्न किसी न किसी परीक्षा में आया हुआ है और यह आगामी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। कुल प्रश्नों की संख्या यहाँ पे चालीस होगी लगभग। तो आइए बिना समय अधिक गवाए हुए हम लोग प्रश्न की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, भोजन का अनिवार्य अवयव है। ऑप्शन है ग्लूकोज, प्रोटीन, स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट। तो भोजन का अनिवार्य अवयव महत्वपूर्ण घटक कार्बोहाइड्रेट होता है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न दूसरा नंबर है, मानव शरीर में मानव शरीर में ईंधन का कार्य करता है, यानी कि मानव शरीर में ईंधन के रूप में, फ्यूल के रूप में कौन सा काम करता है? प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, जल। तो इसका राइट ऑप्शन कार्बोहाइड्रेट ही होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है, जो कि ईंधन के रूप में, फ्यूल के रूप में मानव शरीर में कार्य करता है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, कैप्सूल का आवरण बना होता है, यानी कि कैप्सूल का ऊपरी सतह किससे बना होता है? ऑप्शन है प्रोटीन का, अंडे के छिलके का, सेलुलोज का या तो फिर स्टार्च का। तो स्टार्च का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, यानी कि स्टार्च का कैप्सूल का आवरण, यानी स्टार्च से कैप्सूल का आवरण बनाया जाता है, कैप्सूल का ऊपरी परत बनाया जाता है। अगला प्रश्न है चौथा नंबर, शहद का प्रमुख घटक है, यानी शहद का प्रमुख घटक क्या है, यानी कि शहद में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? ऑप्शन है ग्लूकोज, इसके बाद अगला ऑप्शन है सुक्रोज, माल्टोज या तो फ्रक्टोज। तो आपका राइट ऑप्शन डी होगा, फ्रक्टोज। शहद में मुख्य रूप से शहद का मुख्य अवयव फ्रुक्टोज होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। इसके बाद हम लोग पांचवा नंबर प्रश्न में चले आए हैं, कौन सी शर्करा, यानी कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्राप्त करती है, प्रदान करती है, यानी कि तेजी से यह ऊर्जा प्रदान करती है, तो वह क्या है, कौन सी शर्करा है? तो आपका राइट ऑप्शन ग्लूकोज होगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी ग्लूकोज का प्रयोग करने के बाद, ग्लूकोज का इस्तेमाल करने के बाद यह तेजी से यानी तत्काल तुरंत ऊर्जा प्राप्त कर देती है।
अगला प्रश्न है, शहद में मुख्यतः होते हैं, यानी शहद में मुख्य रूप से क्या होते हैं? तो शहद में मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट होता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। शहद का इस्तेमाल करने से, यानी कि यह मीठा पदार्थ है जिसका इस्तेमाल करने से तुरंत ऊर्जा प्राप्त होती है और इसका मुख्य अवयव, मुख्य घटक कार्बोहाइड्रेट ही होता है। सातवां नंबर प्रश्न, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रहित होते हैं, यानी कि मानव शरीर में जैसे कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल किया जाता है, कार्बोहाइड्रेट के रूप में चीनी हुआ या तो फिर कोई भी वैसा पदार्थ है जिसमें अधिक मात्रा में ऊर्जा पाई जाती है, तो वह पुनः शरीर में कैसे संचित होती है? तो आपका राइट ऑप्शन ए होगा, यानी कि शुगर के रूप में, चीनी के रूप में यह संचित होती है शरीर में, और इसकी मात्रा बढ़ने पे यही डायबिटीज़ की बीमारी हो जाती है ना, कि जिसे चीनी बीमारी कही जाती है, तो शुगर की बीमारी कही जाती है। तो मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होते हैं शुगर के रूप में, ऑप्शन नंबर ए हो गया। अगला प्रश्न है आठ नंबर, एथलीट को निम्न में से किस जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है, यानी किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त होती है? एथलीट मतलब धावक कहा जाए, जो दौड़ने वाले, कठिन परिश्रम करने वाले होते हैं, तो उसको तुरंत ऊर्जा प्रदान करनी हो तो किसका प्रयोग करना चाहिए? तो आपका राइट ऑप्शन कार्बोहाइड्रेट होगा, ना कि ऑप्शन नंबर डी, कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल करने से तुरंत तेजी से ऊर्जा प्राप्त हो जाती है धावक को। अगला प्रश्न है, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का क्या कारण है? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑक्सीजन की आपूर्ति में कमी हो जाती है, पेशी तंतु की थोड़ी बहुत टूट फूट हो जाती है, ग्लूकोज का, ग्लूकोज का इसको अवक्षय पढ़िएगा, अवक्षय मिसिंग हुआ है, अब अवक्षय मीन्स कमी हो जाना होता है, यानी ग्लूकोज का अवक्षय और लैक्टिक एसिड का संचय। तो लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का क्या कारण है? तो इसका राइट आंसर ग्लूकोज का अवक्षय हो जाता है। और इसका यह जो डी नंबर ऑप्शन है, कहीं कहीं पे यह भी रहता है कि मांसपेशियों यानी जहाँ पे जोड़ है तो मांसपेशियों में थकान की अनुभव इसके कारण भी होती है, लैक्टिक एसिड के कारण, लेकिन मुख्य सी नंबर ग्लूकोज का क्षय हो जाता है, ग्लूकोज की कमी हो जाती है।
अगला प्रश्न है, प्रोटीन बनाने के लिए, प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल आवश्यक होते हैं? यानी प्रोटीन बनने के लिए कितने एमिनो अम्ल की आवश्यकता होती है? तो इसमें 20 एमिनो अम्ल की जरूरत पड़ती है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? यानी शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है यह पूछा गया है। ऑप्शन है प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या तो फिर विटामिन से। तो शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटो, प्रोटीन की सहायता से होता है, यानी टूटी फूटी ऊतकों को बनने में प्रोटीन जरूरी होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एंजाइम मूल रूप से होते हैं, यानी कि एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिक, लिपिड, अमीनो अम्ल। तो एंजी, एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन के बने होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है, अल, अल्फा कैरोटीन एक प्रोटीन है, यानी अल्फा कैरोटीन एक प्रोटीन है जो, ऑप्शन हम लोग देख लेंगे, इससे आंसर मिल जाएगा। रक्त में उपस्थित रहता है, त्वचा में उपस्थित है, ऊन में उपस्थित है, अंडों में उपस्थित है। तो अल्फा कैरोटीन यह त्वचा में उपस्थित होता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है, यानी कि सोयाबीन में कितना प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? तो यह बयालीस ऑप्शन के अनुसार से यदि देखें तो यह बयालीस प्रतिशत होता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कहीं कहीं पे फोर्टी फाइव परसेंट भी दिया रहता है, तो उस ऑप्शन के अनुसार से ही चलेंगे। अगला प्रश्न है सोलह नंबर, इसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है, यानी किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन है मांस, दूध, चावल, और नीचे एक ऑप्शन और भी है, इसे भी हम लोग देख लें। चावल के बाद है यहाँ पे दाल। तो प्रोटीन किसमें नहीं पाया जाता है? तो मांस में भी प्रोटीन पाया जाता है, दूध में भी, और यहाँ पे दाल में भी प्रोटीन पाया जाता है। शाकाहारी के लिए दाल जरूरी है प्रोटीन प्राप्त करने के लिए। तो आपका यहाँ पे पूछा गया है कि किसमें, यानी इसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है, तो चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है, इसमें भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट मौजूद रहता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
अगला प्रश्न है शाकाहारी अधिकतम, वही प्रश्न फिर आ गया कि शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन प्राप्त करते हैं। जो शाकाहारी है उसको प्रोटीन की जब ज़रूरत होती है तो किससे प्राप्त करते हैं? तो यह दालों से प्राप्त करते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है अट्ठारह नंबर, मानव शरीर में वसा जमा होती है। मानव शरीर में वसा कहाँ पे जमा होती है यह पूछा गया है। तो बाह्य त्वचा में या तो होगा ही नहीं, यकृत में इसमें भी नहीं पाया जाता है, एपिथेलियम में इसमें भी नहीं। तो मानव शरीर में वसा वसा ऊतक में ही जमा होता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? यानी विटामिन शब्द के जन्मदाता, यानी विटामिन शब्द को कहने वाले कौन थे? तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सी सही होगा, फंक ने सबसे पहले इनका नामकरण किया कि यह विटामिन है। अगला प्रश्न बीस नंबर, किस ऊर्जा से, किस से ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? ऑप्शन यहाँ पे है, यानी किससे ऊर्जा नहीं प्राप्त होती है? तो विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा। तो वसा से भी ऊर्जा प्राप्त होती है, कार्बोहाइड्रेट से भी ऊर्जा प्राप्त होती है, प्रोटीन से भी ऊर्जा प्राप्त होती है, लेकिन विटामिन से ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। तो विटामिन में जो भी हो, A B C D K E, तो इस इन विटामिन से ऊर्जा, शरीर को ऊर्जा नहीं प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर, गाजर में पाया जाता है, यानी गाजर में क्या पाया जाता है, यानी कि भरपूर मात्रा में प्राप्त, प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? तो ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin D और विटामिन ई। तो गाजर में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है। मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ पे संचित, कहाँ पे भंडारित, कहाँ पे स्टोरेज रहता है, यह पूछा गया है। तो यह यकृत में संचित रहता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, बिट, यह वह विटामिन जिसमें कोबाल्ट होता है। तो ऑप्शन यहाँ पे कुछ अशुद्धियाँ लिखी गई है, यानी बी बारह, विटामिन बी बारह में कोबाल्ट की मात्रा होती है, तो यदि इसको बी बारह कर देते हैं तो ऑप्शन ए आपका सटीक होगा। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है। तो यहाँ भी ऑप्शन में गलती हुई है लिखने में। तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत, सबसे अच्छा स्रोत यदि ऑप्शन ए में सेब रहता, ऑप्शन बी में आम रहता, उसके बाद सी में आंवला रहता और डी में दूध रहता, तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत क्या होता? इसको कमेंट के माध्यम से आप ज़रूर इसका जवाब देंगे कि विटामिन सी का सबसे उच्चम उच्चतम यानी कि उत्तम या तो सबसे अच्छा स्रोत क्या है? सेब है, आम है, आंवला है या तो फिर दूध है। जो होगा उसे कमेंट में लिख करके ज़रूर इसका रिप्लाई देंगे। अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर, किस विटामिन की कमी से मसूड़े में रक्त आता है और दांत हिलने लगता है? तो ए बी सी डी, तो विटामिन सी जो कि आंवला में भरपूर मात्रा में पाया जाता है, सी की कमी के कारण मसूड़े में रक्त जो कि पायरिया बीमारी का लक्षण हो जाता है और दांत हिलने लगता है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है 26 नंबर में हम लोग आ चुके हैं, किस सब किसी सब्जी से यानी कोई भी सब्जी हो तो प्राप्त न होने वाला विटामिन है, तो B one C D E यानी किसमें नहीं प्राप्त होता है, यानी किस कोई भी सब्जी हो तो उसमें कौन सा विटामिन प्राप्त नहीं होता है, यह पूछा गया है। तो विटामिन डी या सब्जी या किसी भी अनाज में नहीं पाया जाता या किसी फल में नहीं पाया जाता है, या डायरेक्ट सूरज की रोशनी से मनुष्य को प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर, प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? फिर वही प्रश्न आ गया जिसकी चर्चा हम लोग पिछले प्रश्न में किए थे। तो विटामिन डी प्रातःकालीन यानी सूर्य की रोशनी में, प्रातःकालीन सूर्य की रोशनी में मानव शरीर को डायरेक्ट विटामिन डी की आपूर्ति होती है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? यानी कि मछलियों के जो यकृत का यकृत में होता है, तेल में होता है, इसमें किसकी प्रचुरता होती है? तो सिंपल है, विटामिन डी की प्रचुरता, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न में हम लोग आ चुके हैं, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो रक्त का थक्का यानी रक्त थक्का करने में किस विटामिन की सहायता ली जाती है? तो विटामिन के है और ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? यानी दांतों में क्या पाया जाता है? प्रोटीन, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट या तो फिर खनिज। तो दांतों में कैल्शियम पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। यानी कैल्सी, दांत में कैल्शियम की प्रचुरता होती है। अगला प्रश्न, किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो यह फ्लोरीन, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। फ्लोरीन तत्व की कमी होने से दांतों की विकृति हो जाती है ना कि दांत टेढ़े मेढ़े या तो फिर अन्य प्रकार के अन्य रूप में यह परिवर्तित हो जाते हैं। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? हृदय की धड़कन को नियंत्रित बैलेंस करने के लिए कौन सी खनिज की आवश्यकता होती है? सोडियम, गंधक, पोटेशियम या तो फिर लोहा होता है। तो इसमें पोटेशियम की आवश्यकता होती है, ऑप्शन नंबर सी, जिससे हृदय की धड़कन को नियंत्रित रखा जाता है, बैलेंस रखा जाता है। अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर, सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? लोहा, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो सागरीय खरपतवार में आयोडीन की प्रचुर मात्रा होती है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न में निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? शैवाल, इसको सेव पढ़िए, सेव, मूली, गेहूं। तो शैवाल में आयोडीन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, यानी कि आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत शैवाल होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पैंतीस नंबर, उप, उपस्थिति, उपास, उपस्थिति तथा हड्डियों के निर्माण में संपोषण में आवश्यक तत्व है, यानी हड्डियों के निर्माण में कौन से आवश्यक तत्व है? मैग्नीशियम, इसके बाद है कैल्शियम, फिर जिंक और सिलिकॉन। तो आपका राइट ऑप्शन बी होगा, हड्डियों के निर्माण में कैल्शियम की ही जरूरत पड़ती है। अगला प्रश्न है, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? पालक के पत्तों में विटामिन, आयरन, कार्बोहाइड्रेट, वसा। तो पालक के पत्तों में आयरन की मात्रा अधिक होती है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? केला, सेब, दूध, हरी पत्तेदार सब्जियों में। तो सबसे अधिक इन चारों में सबसे अधिक हरी पत्तियों में आयरन की मात्रा पाई जाती है, ऑप्शन नंबर डी सही है।
इसके बाद हम लोग अंतिम प्रश्न में आ चुके हैं। दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, इसके अलावा क्या पाया जाता है? तो इसके अलावा कैल्शियम भी पाया जाता है और पोटेशियम भी पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसको सुधार लेंगे, सी नंबर ऑप्शन, इसमें सी ए और पोटेशियम है। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से लगभग 40 प्रश्न का हम लोग यानी कि 38 दो प्रश्न इसमें घटा, तो लगभग में यदि देखा जाए तो कुल 40 प्रश्नों का अध्ययन कर चुके हैं। और यह प्रश्न शुरू में ही हम लोग इस पर चर्चा किए थे, इस बात को हम लोग समझ चुके थे कि यह किसी न किसी परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है और आगामी परीक्षा के लिए यह काफ़ी सामान्य सा प्रश्न कहा जाए, लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि नॉर्मली हर परीक्षा में इससे पूछा जाता है। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.